साउथ फिल्मों के सुपरस्टार पुनीत राजकुमार नहीं रहे। हार्ट अटैक से 46 साल की उम्र में हुआ उनका निधन। साउथ सुपरस्टार पुनीत राजकुमार का निधन हो गया है। उनको हार्ट अटैक आया था, वह सिर्फ 46 साल के थे। उन्होंने साउथ की कई हिट फिल्में दी हैं। साउथ सुपरस्टार पुनीत राजकुमार का निधन हो गया है। उनको हार्ट अटैक आया था, जिसके बाद उन्हें आईसीयू में भर्ती किया गया था। पुनीत राजकुमार सिर्फ 46 साल के थे। उन्होंने साउथ की कई हिट फिल्में दी हैं। इससे पहले रिपोर्ट्स में कहा जा रहा है कि एक्टर को इससे पहले रिपोर्ट्स में कहा जा रहा है कि एक्टर को जिम में वर्कआउट करते समय दिल का दौरा पड़ा। अस्पताल से आया बयान। 29 अक्टूबर को हार्ट अटैक आने के बाद पुनीत राजकुमार को विक्रम अस्पताल में भर्ती करवाया गया था। डॉक्टरों ने कहा था कि पुनीत की हालत क्रिटिकल है और वो अपना बेस्ट देकर उन्हें बचाने की कोशिश कर रहे हैं। अब अस्पताल से ऑफिशियल बयान सामने आया है। बयान के मुताबिक 46 साल के पुनीत का निधन हो गया है। उन्होंने 29 अक्टूबर को सुबह ग्यारह बज के चालीस मिनट में सीने में दर्द की शिकायत के बाद उन्हें अस्पताल में भर्ती कराया गया था। बयान में ये भी बताया गया है कि अस्पताल में भर्ती होने के समय पुनीत राजकुमार के शरीर में कोई हलचल नहीं थी। वह कार्डियक एसिस्टोल में थे और डॉक्टरों ने तुरंत ही उन्हें रिवाइव करने की कोशिश शुरू कर दी थी। सेलेब्स ने भी जताया दुख। पुनीत राजकुमार के जाने के बाद फिल्म इंडस्ट्री में शोक की लहर दौड़ गई है। बॉलीवुड से लेकर साउथ इंडस्ट्री तक के सेलेब्स पुनीत राजकुमार के निधन पर शोक जता रहे हैं। आर माधवन, महेश बाबू, सोनू सूद, कुबरा सैत, लक्ष्मी मंचू, अशोक पंडित, रामगोपाल वर्मा सहित अन्य स्टार्स ने पुनीत राजकुमार के निधन पर शोक जताया है और उनके परिवार को संवेदनाएं दी हैं। तमाम स्टार्स का कहना है कि उन्हें इस खबर पर भरोसा कर पाना मुश्किल है। चाइल्ड एक्टर से सुपरस्टार बनने तक का सफर। पुनीत ने अपने करियर की शुरुआत बतौर चाइल्ड आर्टिस्ट की थी। साल उन्नीस सौ पिचासी में ये फिल्म बेटेड़ा होवु में नजर आए थे। इस रोल के लिए उन्होंने इस रोल के लिए उन्हें कई अवार्ड्स मिले। साथ ही उन्होंने नेशनल अवार्ड से भी नवाजा गया। इन्हें आखिरी बार फिल्म सुवारथना में देखा गया था, जहां दर्शकों ने इनकी परफॉर्मेंस को काफ़ी पसंद किया। इसी साल ये फिल्म रिलीज हुई थी।